और इससट माहिर सर्मॉहिज बिनवाल जी मेहाँ पर मौज़ुद है इसक्रफे जानते हैं। आकि शामली के अंदर जिसतर से योगर इतनाज जन्सवा की इसको लेकर किस करे देखने हैं। सर कैसे देखने है योगर इतनाज यहाँ पर आए आज जन्सवा की। केरणा लोक सभाशेतर के सम्मानित किसान भाई जन्मानस यहां 2017 में केरणा पलायन का एक बड़ा मुद्दा था और उस केरणा पलायन को रोकने के लिए अपरादियों को रोकने के लिए मन्नेय योगी जी के रूप में मुख्यमंतरी उत्तर प्रदेश से वो चुन करके उत्तर प्रदेश में एक अपराद मुद्वातरवन देने का काम हुआ आज महराजी यहां पर शामली जन्पद में पदार है और सब लोगों ने कहा कि मन्नेय मुदी जी के नितत्मे मन्नेय योगी जी के नितत्मे जो अपराद का शाषन उत्तर प्रदेश में था आज वो विकास का शाषन हुआ है उसमने तेय किया है कि एक इतियासिक मद्दान के साथ वह भारते जंता पार्टी के प्रतियाशी को जिता करके संसद में बेजेंगे और मुदी जी के हातों को मुझबूत करेंगे तर जिस तरह योगी जी निबाद मंच से कई बार पलायन का मुद्दे को गिनवाया क्या पलायन के बड़ा मुद्दा यहां की जीत पर साधने के लिए कावी हो लोगा शामली जनपद में हमेशा पलायन एक बड़ा विशरा है यहां के वियापारी, यहां के किसान भाई, यहां के युवा साथी एक ऐसा काल था जब रोज हत्याएं होती थी, रंगदारी मांगी जाती थी, अपर आच और तरफ फैला हुआ था और उस वज़र से आज शामली के अंदर जो शान्ती शामली को मिली है, व्यापारीों अपने व्यापार पर ध्यान केंद्रित कर पाएं है तो उस वातवरन को लेकर के आज आम जन्मानस में एक उत्साहा है और वो कोई विक्ति यहां का नहीं चाहता कि वो कहराना की पुरानी इस्तिती में पहुंचे इसलिए महराजी ने भी यह बात कही कि आज विकास के लिए आपको वोट करना है आज आपको अपने उजवल भविश्य के लिए करना है एक विक्सित भारत के लिए करना है और मुदी जी के हातों को मजबूत करना है और हमारे संकल पत्र में भी कहा है कि यह देश में एक न तो इससे विपक्ष के बातों से ये प्रतीक होता है कि उनका आस्था भगवान राम में नहीं है लेकिन हिंदुस्तान के 140 करोड़ देशवाची वो बगवान राम को मानते हैं केराना की धरती, शामली की धरती, पश्ची मुत्रपदेश की धरा वो बगवान राम में उनकी आस्था है तो निश्चित तोर पर बगवान राम की आस्था के प्रतीक आयुद्य में बगवान राम का मंदिर जो बना है वो उस विशे को लेकर के आम जन्मानास में बहुत उस खाहा है खुशी है चाले बहुत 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 शुक्रिया तो यह थे थे हमारे संद्रेश के शौर्ण नतिज्वाल के शौर्ण